राश्टी स्वायम सेवक संग द्वारा आयजीत फालगुनोसों में परदेश के मुखमंतरी योगी अदितनात महानगर वासियों के साथ होली खेलने गुरुवार को एतियासी घंड़ा घर पर फालगुनोसों में पतौर मुखतिती शिर्कत किये जहां राश्टी स्वायम के महान सपूतों को जिन्होंने भारत माता पर अपना सर्वस बलदान किया है उन शहीदों को कोटी कोटी नमन करते हुए आप सभी को होली की मंगल में शुपकामनाय देता हूं ये पर्व हम सभी के लिए हर्श उल्लास का पर्व है इस बात को लेकर कि जब हम इच्छा करत हैं अपने कर्तब पत पर जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो कर्तब पत पर आगे बढ़ते हुए जब हम हमें सफलता प्राप्त होती है आवसर हमारे लिए जोश और उल्लास का होता है इस दारान एसेसबी के और अस्थानी परशासन अपने दल बल के साथ मौजूद रहे फाल गुनस्तों में राश्टी सवन सेवक संग के गोरक्ष परांत प्रचारक संचालक सुभाष काली बाडी के महंत रवीन दिद्दास वारारसी से आयर सतुवा बाबा ओम जालान सहित राश्टी सवन सेवक संग के अन पतादिकारी कारकरता और आमजन मौजूद रहे ह拜拜 यह वो हखिए जाल जागो में थाधा पत्रsesवक के मैं काड्रे के कदादर बाद नाया थे में अलुक में भी जाएव को जाए यहार्टी में उसलिपने में सवन सता इना मुक सब्समाग के में .... राज़्ट काबी जलने सान हूँ घर पॉरки लाज़ता बिजने सान हाईची आजया हाई माना निया, वो कैसे जिल आत्मर हो चुगा है? साथ वे हमारे दक्तक पिफुलाची, दक्तक पहन जी, सुभाशी, ओम जी, ओम जालाँ जी, आएंगे मंचुलाच, आपके पुष्टी का आत्मर हो चुगा है, ठीक हो एक बार आपने, अब अदुप्री का स्वागत पुरो हो रहा है, स्वागत में, अरोंप्रकास मंज़ी से आधेयर करुगा की मंच पर आवे, उट्टों पदेश सरकार की माननीय मुष्मंत्री, पुझ्योगी आदिताजी माराज उपस्थित है, स्रीमान बंका पुझ्मूराजी, उट्टा स्वागत कर मंच पुझ्योगी आदिताजी का स्वागत कर में, स्वागत कर में पुझ्यूगी पूम जादान जी मनोज जी आसिय शकुत्त जी होजगा दाँ समीजी के साहे जोड आसिय शकुत्त जी मन्च पर आईए मन्य अतितियों को महरा पहना कर सुपशबब मार पाल कर दिये खुर्द ऑ्रतック साइजов चर्ट चर्बाल ख़ी शांचर आर खे गए ट्रवार ऱग रहा है पर जो कारिकम यहां पर संपन हो रहा है वो गोरतपुर में ही संपन होता है इस कारिकम को संपन कराने में जिनका आखिर बजन है जिनका हम सब को आखिरवाद है और जिनोंने वर्षों से हम सब को मारक दर्शन किया है ऐसे गोरक्षनात बढ़ का योगदान है और आप सब मंचिबंचितर देख रहे होंगे प्रते नाना जी का जो भारत माता के महान सपूत है और जिनको अभी भारत सरकार ने भारत रखन दिया है ऐसे नाना जी ने पचास वर्ष पहले यहाँ होनी की इस प्रकार की परंपरा को हम सब के सहयोग से प्रारप्ड किया था वो परंपरा मनाने के लिए हम सब लोग यहां पर इकठे हैं नाना जी को भारत रखन मिला है इसलिए एक बार चार सब्टों में उनके बारे मैं आपको जानकारी दोंगा आप सबको जानकारी रहनी भी चाहिए नाना जी कौन है तो नाना जी राष्टीय सोयम सवक्सन के प्रचारा करहे नाना जी कौन है नाना जी जब भारत में एमर्जंसी लगा था लोग तंद्र का गला घोटने का काम चल रहा था उस समय, एमर्जन्सी के समय में भी जे प्रकास नारायन को पुरक्षित बचा करके अपना हाथ भी तोड़वा लिया ऐसे नाना जी थे नाना जी ने चित्रपूल के अंदर जो काम खड़ा किया आज वो काम उत्यमता प्रकल्ब के नाते से आज वो काम ब्राम दर्शन के नाते से आज वो काम ब्रामों दर्विस्त वित्यारे के नाते से नाना जी ने जो शिश्मन्तिर शुरू किया आज देश पर केंदर तीस हजार वित्यारे है नाना जी का चित्रपूट का जो काम है आज चित्रकूट के आस पास के 500 गौओं बोले करको ने गामडिकास का काम शुरू किया है 500 गौओं में 100 गौओं में मुकद में नहीं है नाना जी के काम को देखने के लिए हमारे देश के राष्ट पती है ती जिए अब्दूल कलाम गए थे कलाम जी ने जाकर के वहाँ पर देखा और देखकर के दिल्ली पर जाकर कहा गौओं बिकास का जो मादर है वो चित्रकूट का मादर देश को अपनाना चाहिए और कलाम ने कहा कि कोई भी जाएगा वहाँ तो उसकी आखे खुल जाएगी नाना जी ऐसे आदमी थे हम सब कीत में बोलते हैं कर समर्वित मर समर्वित और यहाँ जी यन समर्वित चाहता हूं देश की धर्टी तुझे कुछ और भी दूँ नाना जी ऐसे लोग में थे मरने से पहले अपने देखों भी ताम करके गए एसे नाना जी ने यहाँ जी परंपरा को परारम्द किया, गौरोप्शनाथ पीज का, आसिर भजल हम सब के साथ में होली मनाने के लिए हम सब यहां पर आये हैं, नाना जी की इच्छा थी, सब लोग मिलकर के होली मनाये, होली रंगों का परव है, प्रेव का परव है, हम सब पूरे समाज को गले लगावें और हमारे गर में जितने प्रकार के लोग हमारे काम के साथ जुड़े हैं हमारा कपड़ा दोने वाला होगा तो, हमारा बाल काटने वाला होगा तो उसको भी अपने गर पे साम को पुला के उसके साथ हम सब खोजर करAy करें भारत माताकी भारत को के अपान मर्सिंग की इस पारव याक्रा कि आज के इस कारिक्टरम में उपस्ती तरब रास्ती स्वें सेवत संग के गोरक्स प्रांथ के मानि तंचालक जी गोरक्स प्रांथ के प्रांथ परचारग मानि सुवाज जी कानी बाडी के महंजी से रविंदर दाज जी वारव नासी से यहां पर पतहरे जी सत्वाववा पहंद संकुर्जाज जी माराज आज के इस कारेक्रम पस्तित दोक्टर महेंदर घ्रवाज जी स्यों जालां जी महराज जी को थोड़ा इधर कर दो जी रास्तिय स्वेम सिवक्संग समेथ विभिन सामाजिक, सांस्कृतिक और व्यापारिक संवर्टनों के तथी पदारीकारीगण और उपस्तित नहराज जी को इधर कर दो जी सेत्र के सभी मंदुलण आप सब को मैं खोली की भार्दिक सुपकामनाई देता हूँ भायो मैंनों समसाव भूली के स्वर्व को इस बार ऐसे उसर पर मना रहे हैं जब पुरी देश के अंदर एक नया उपसा है एक नया जोस है और यह जोस इस बात का किस देश के सस्की प्रदानमंत्री से नरव द्रमोदीजी के नकृत्तों मैं बिगत पौने पांच वरसों से भारत के समक्र विकास के लिए जो योजनाय बनी तेश की जड़त विवस्ता को सधारने के लिए जो कारिक्रम पर आरव हुए भारत दुनिया की एक महास्वस्ते की रूप में जहां दुनिया के सामने पुस्पुक हुआ वही साथी साथ भारत की सामरिक ताकत तो दुस्पन को उसके माद में घुसकर के जवाद देने का मादा रखता हो भारत में ये ताकत आज़ों अर्जित की है एक और दुनिया की उभरती वे सबसे मुड़ी आर्थिक महास्वस्ते की रूप में और दूसरा दुनिया के सबसे बड़े और सामरिक ताकत का एसास की आज़ भारत करा रहा है जिसमें दुस्पन की आँच से आँख मिला करके हम अपने देश के दुस्पनों को जवाद दे सके सबहा एक रूप से बोली का ये पर्व ऐसे आउसर पर हम सम के अज़र एक नया उसाब पहिदा करता है मैं इस अज़र पर भारत माता के उन भाहान सपूतों को जिन्होंने राश्ट रक्सा के लिए अपना सर्वस्टों बल्दान किया है उन सभी अमर सहीतों को कोटी कोटी नमन करते वे आप सब को मैं होली की मंगल मैं सुबकामना ही देता हूँ जब हम अच्छा करते हैं अपने करतब के पशपर जब हम दो आगे बढ़ते हैं तो करतब के पशपर आगे बढ़ते वे जब हमें सबस्था अपराप्त होती है तो उसर हमारे लिए जो सरुलास का होता है याद करना आपके जटिकत जीवन का कारे हो सारजिनिक जीवन का हो या रास्तिय जीवन का इन सभी का अपना एक महत्व है और उस महत्व को ध्यान में रख करके आज जब हम सब ओने के सपर्व को पुरी देश के अंदर और दुनिया के अंदर जहां कहीं भी सनादन हिंदू दर्मावलम भी निवास करता है वो इसी उस्था के साथ सपर्व और प्यावार को मना रहा है आपसी सदगा आपसी सोहान आपसी मदवेदों को दूर करने और भारत को परम बैवां तक पहुचाने के लिए जो सपना आज से लगबग पिचानवे वर्स पहले सदे डॉक्टर हेटकेवार जी ने देखा था उससे पहले जो सपना इस देश की विसी परमपरा ने देखा था इस देश के संत और इस देश के दरमाचारियों ने जो सपना देखा है भारत को विस्टर गुरू के रूप में स्तापित करने का उस सपने को साकार करने के दिन जब हम सब के सामने दिखाई दे रहा है और काफी हद तक भारत उस मार्ग का मुसर्ण करते वे और नक्स्यों को प्रांट करता वा दिखाई दे रहा है तो अब आए गुप से भूली का यकपर वो हम सब के लिए बुट्सा और एकने जोस के साथ हम सब को बेणा प्रबान करने के लिए आया है भायोगे न हम सब को इस कारे में नहीं पूरना चाहिए कि होदी का यकपर वो है जा हम सब के लिए गुट्सा का है वही हमें सबर्गता के लिए भी प्रेरित करता है याद करना एक परत वे ताक्ते हैं जो भारत की संब्रिदी भारत की कुटाहाली भारत के प्रम्यभात ले जाने के लिए प्राण परसे चुके हैं लेकिन दूसरी तरह वे लोग भी हैं जो भारत के अंदर खुश करके भारत के अंदर रह करके भारत के अंदर को बांड करके इस्तामाजिक ताने बाले को छिंड विंड करना चाहते हैं याद करना ये विभाजनकारी तागते हैं विड कस्यत के रूप में हैं ये विभाजनकारी तागते हैं रावणी सक्तियां हैं ये विभाजनकारी तागते हैं वे तंसकी तागते हैं जो भारत को सब परिवार परिवार से चाहती से अपर उठ करके एक ही अमारा धर्म है और वो धर्म है राश्त धर्म अपने राश्त धर्म का निर्वहन करते हुए अगर हम चाय करेंगे अगर हम उठ लक्ष को प्यांच करते हुए आगे दिखेंगे कोई कारण नहीं कि हमारे द्वारा क्या गया कोई भी प्रियास भारत को दुनिया की एक महासक्ति के रुप में स्थाफित कर देवे इस देश के 130 करोण लोगों के जीवन में फ्याबक फुसाली का अधार बन सकता है और होडी का हमारा इस तंकल को इस दुरूप में आगे बढ़ना चाहिए आप मुझे लगता है ओजी का एकपर वो दो प्रकार से हमारे लिए में तुपोण है एक अपने अवर सहीदों के प्रभी सर्मान चलिया रुपित करने का आपने वेखा होगा आप जब मंच पर आए है तो यहाँ पर सकाओ नाना जी देश्मूथ का चित्र यहाँ पर लगा है नाना जी देश्मूथ जिनके बारे में हमारे प्रांद परचारगी ने बताया कि रास्तिय सिवन से ऊंसे रख सकके वरिष्ट परचारग के रूप में उन्हांने अपनी सेवाएं गोड़कुर से प्रारत की थी इस देश के अंदर ग्रामोजाए के मांकित से कैसे हमाम जंद के जीवन में खुशाली ला सकते इसके प्रेरख थे बादी साथ हम सब को भारत माता ग्यों महान सबूता के प्रति भी जिन महान सबूता ने भारत की रख्शा करने एक ने निचोवर किया है जाओं सब के प्रती कोटी कोटी दमन का या उसर हम सब के सामने है वही साथी साथ हम सब के सामने उस्वा का उसर है जब भादर की बहातुरु सेना आदंबबादियां को नेश्टना पूत करके दिखाई लेती है अगर आज इस खुशी से मनाने का उस्तर प्रदान करना है जिसके पीछे मारे उन बहातुर जवानों का सौर्य और प्राकर्म है जिनाने सीमाओं की सुरक्सा करते हुए और हाल में इस देश को सुरक्सा प्रदान की है आपने देखा होगा पिशले दो वर्ष के दोरान स्टीन बड़ी खटना है एक खटना जो इस देश में पुरोद्टर के राज्चियों के सभी आतंतियों को एद ही सर्जिकल इस्ताइक से नस्ट कर देता है पुरोद्टर के भारत में बांगरा देश और मैंबार की सीमा में चितने भी आतंतियों केंप थे पहली सर्जिकल इस्ताइक से उन्हें नस्ट करना दूसरी सर्जिकल इस्ताइक से पाकिस्तान पुरेजित जमो कस्लीर के आतंक बादियों को निश्ट करना और दीसरा पेरिस्टाई की घवंपना आपने देखा अब आप कैसे पाला कोट के अंदर घुश्क करके भारत के बाद बुर्जाओन जवानों ने पाकिस्तान के आतंती कैंटों को नश्क करके भारत के नाकरिकों को स्रक्सा प्रदान की है ये भारत के नित्रत्वा और भारत के जावानों की प्रभी पूरे वेश को अब हारबेक्ट करना चाहिए और इस औसरपर मैं आख सब काहान करूँगा कि भारत के इस सार्य और प्राकर्म का सिर्ग भारत के प्रदैट नागरिका ताहिक वह है कि हम कभी भी जुपने नहीं देंगे बारत के आंग आंग और फांग से खुड़ास नहीं करने देंगे दूसरा कार्य आपने देखा होगा इसी उत्तरप्रडेश की धर्टी पर उत्तरप्रडेश के वासियों को भी 12 जनपरी से 4 मार्ची के बीज में पर्याग राज में कुम्ब के आईज़न को करने का उसर प्रापत हुआ भाईयों बैनों आंस्ता का सम्मान कैसे होता है आपने देखा होगा हजारों वर्सों की कुम्ब की स्परंप्रा को जो एक नई उचाईयां प्रदान की हमें एक रानमंत्री मोदी जी के प्रद्यावार बिक्ति करना चाहिए जिनाने कुम्ब के सुराथ में भी गंगा फूजा से इसका रिक्रफ का दुखारफ किया और कुम्ब के अंत में स्वाचिक सम्ता का जो धान पृस्तुत किया सफाई कर्मियों के बाद प्रक्षालन के मात्यम से इस्वाचिक सम्ता का जो धान पृस्तुत किया मुझे लगता इससे बड़ा धारों दुनिया में देखने को नहीं देखा क्याने कभी हुआ कि सभाई कर्वियों के पाद प्रक्षालत कोई सामाने ब्रक्षितों करता नहीं, देश के प्रुनान मंत्री के द्वरा किया जा रहा है, ये स्कारे में स्वावित करता है, भारत के अंदर कोई चोचोगर, कोई ऊच नीच का भाव नहीं है, और मज़रक्ता होलें का फर्वी यही पेडा हद को उत्मान करना है, प्र्यागराज में गयोंगे, साड़े 400 वर्सों के बाद, अक्से वर्ण का दर्शन करने का सुभाग आपको प्राप्ट हो रहा होता, अक्से वर्ण, साड़े 400 वर्ण से किले में खैप था, प्रुनान मंत्री मोधी के कारण, अक्से वर का दर्शन करने का सुभाग के प्राप्स हो रहा है और इस आउसर पर रहे एक बार मुना प्रयाक राज कुम्ब के साथ ही इस देश की सुरक्सा और पुरे देश के अंदर होनी का जो उल्लास और उत्सा अजाज देखने को मिलना है भारत के सेना के सौर और प्राकर्म के एक गाथा लिखते हुए जब हम आगे बढ़ रहे हैं मेरा सब से याक्रा होगा देश के आन मान और सान की रक्सा के लिए हम सब अपने राज्पिय धर्म का निर्वहन करें के बोली का यह पर्म हम सब के लिए यही एक नई पेड़ा पुर्दान कर रहा है क्योंकि न्याय सत्य और घ्रवत का नुषरण करना यही धर्म का मार्ग है यही हमारा राज्पिय धर्म है जो हमें अच्छे मार्ग का नुषरण करने की पेड़ा प्रदान करें जो हमें अपने कर्दतियों का निर्वान करने की प्रेड़ा प्रदान करें जो इस देश के प्रदेख नागरी के पीच में किसी प्रकार का भेदवाव न करता हो उस प्रकार का भाव पैदा करने की प्रेड़ा प्रदान करने का वारा यह होनी का परवत याद रखना सम और विसंग परस्तिती में जय और प्राजय की प्रवा के विगर अपने पक पर अड़िक होकर के चनले वारा कोई विफ्टिक भी प्राजीत नहीं हो सकता भक्त पर्लाज उसके उधारन है याद रखना भक्त पर्लाज की गाथा कल आपने होलिका दहन के मात्र से होलिका का दहन क्या होगा आपने देखा होगा होलिका को भले हिनकस्यप को कितना भी बरदान प्राप्त होगा लेकिन जब भी कोई गेक भी कितना भी बड़ा क्यों न हो पावर क्यों न हो लेकिन अगर वो अधर्मी है अत्याचारी है अन्याई है तो इस दौर उसके नश्ट करने का कोई ना कोई मार्ग ढून ही लेते हैं और इस नमार को जोटने का दुकार है आज हम सब तो इस देश को पुना प्रम्पेगों तक पहुचाने और आतंगबाद को नश्ट करने आतंगबाद के बिनास के लिए जो एक नया अवियान देश के अंदर प्रारण हुआ है हम सब उसमें से भागी बन सके इसके लिए आज सबसे बढ़िया हो सकता है भारण का प्रदेग नागरिंग चाती बेच से ओपर उड़कर के छेतरो भासावाद से ओपर उड़कर के चोचूदर स्प्रिस सिता के किसी भी भाव से ओपर उड़कर के राष्ट धर्मों के लि अपने स्दार्व के लिए यही हम सब का सबसे अच्छा एक भाव होगा और खोली का यही संदेश हम सब को आगे बढ़ने के लिए प्रेडित कर रहा है आज के सौसर कर एक बात हुना आप सभी को खोली की धार्दिक मंगल में सुपकाना देते हुए अप सब के भीवन में होगी जागा एक नहीं होजा का समचार करते वे हम समाच भिर्मान और राश्मन भिर्मान के प्रवर्टमान कारिक्रम के साथ जुड़ सके इस भाव के साथ मैं आप सब के प्रदिय इपनी सुपकानाई देता हूँ आप सब मेरे साथ एक बार बोलेंगे, तीन बार मेरे साथ बोलेंगे भारत मता की बंडे मात्रम बंडे मात्रम